आने वाले पंद्रह सालों में दो बैंक और दोनों प्राइवेट बैंक दोस्तों, दोनों प्राइवेट ये दोनों बैंक आने वाले पंद्रह साल बाद दो लाख परसेंट का प्रॉफिट कैसे देंगे, आइए हम इस वीडियो में दोनों बैंक के बारे में बताते हैं। पूरी उसकी कुंडली जन्म से लेकर आज तक कर्म तक उन दोनों बैंकों का पूरी कुंडली लेखा जोखा के साथ आपको आने वाला पंद्रह साल इन दोनों बैंकों का प्रॉफिट मार्जिन देखकर बताएंगे कि दो लाख परसेंट अभी तक भारतीय StockMarket में बजाज फाइनेंस का नंबर फर्स्ट है और टॉप टेन में नंबर वन में है बजाज फाइनेंस। अभी तक का इतिहास में एक लाख पच्चीस हज़ार परसेंट का प्रॉफिट देने वाला स्टॉक। अब आइए दो बैंक प्राइवेट जो है कोटक महिंद्रा बैंक और दूसरे बैंक को बताने से पहले मैं बता दूं कि कोटक महिंद्रा बैंक आपको अस्सी हज़ार परसेंट का अभी तक प्रॉफिट दिया है और उसके बाद एच डी एफ सी तीस हज़ार परसेंट का प्रॉफिट दिया है। आइए मैं आपको दिखा दूं कुछ ऐसे स्टॉक्स को जो आपको मैं बता दूं कि आने वाले समय में आपको ये दोनों बैंक दो लाख परसेंट का प्रॉफिट कैसे देंगे दोस्तों, और इसके पीछे कारण क्या है वो हम ये बता दें। एच डी एफ सी की पहले बात कर लेते हैं और एच डी एफ सी की बात करने के लिए आपको मैं बता दूं कि पाँच रुपया पचास पैसा का ये स्टॉक था उन्नीस सौ निन्यानवे में, एच डी एफ सी का पाँच रुपया पचास पैसा का, ठीक है। एक, एक जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे को पाँच रुपया पचास पैसा का एच डी एफ सी था। दूसरी तरफ आपको बता दूं कि पाँच साल पहले इस स्टॉक का प्राइस था नौ सौ बारह रुपया सत्रह मई दो हज़ार सत्रह को, पाँच साल से ज़्यादा हो गया। उसके बाद आइए दोस्तों मैं बताता हूँ एक साल पहले कितना था एच डी एफ सी, तो एक साल पहले था आपको पंद्रह सौ सड़सठ रुपया, ये था पंद्रह नवंबर को दो हज़ार एक में, मतलब एक साल पहले। आपको मैं बता दूं नौ महीना पहले था इसका प्राइस पंद्रह सौ इक्यावन रुपया और छः महीना पहले था बारह सौ इक्यानवे रुपया एच डी एफ सी का, और आज के डेट में सोलह सौ ग्यारह रुपया। आइए एक महीना पहले की बात करें दोस्तों, एक महीना पहले था आपको ये तेरह सौ नब्बे रुपया का स्टॉक एच डी एफ सी और अभी है आपको सोलह सौ ग्यारह रुपया। अगर हम बात करते हैं एक सप्ताह पहले का, पिछले सप्ताह जो फ्राइडे को बंद हुआ, सोमवार से और शुक्रवार तक का जो एक सप्ताह के था, इसका लेवल था पंद्रह सौ बारह रुपया, सौ रुपया का आपको ग्रीन ninety nine point ninety, मतलब सौ रुपया में दस पैसा कम, सौ रुपया का उछाल five six point six point six one percent का प्रॉफिट दिया था। और एक दिन शुक्रवार को जो बंद हुआ था उसमें आपको बता दूं कि five point seven two percent मतलब कि पौने छः परसेंट के आसपास प्रॉफिट दिया, सड़सठ रुपया सॉरी सतासी रुपया पंद्रह पैसा का प्रॉफिट दिया। तो ये एच डी एफ सी की हो गई दोस्तों। अब आइए कोटक महिंद्रा की बात करते हैं। तो कोटक महिंद्रा का प्राइस दो रुपया चालीस पैसा था, ये दो रुपया चालीस पैसा था छः जुलाई उन्नीस सौ निन्यानवे में, सॉरी छः जुलाई दो हज़ार एक में कोटक महिंद्रा का प्रारंभिक स्टार्टिंग ओरिजिन था दो रुपया चालीस पैसा दोस्तों। और आज के डेट में है हाई बना दो हज़ार से ऊपर तक गया है और ये मैक्सिमम आपको आने वाले समय में, और ये जानते हैं कि seventy nine point seventy nine thousand six seventy मतलब अस्सी हज़ार परसेंट का एक करोड़ का अस्सी करोड़ बना दिया ये स्टॉक जिसने भी माला माल किया दोस्तों। अगर हम बात करें पाँच साल पहले की, तो पाँच साल पहले इसका प्राइस था एक हज़ार तेईस रुपया का कोटक महिंद्रा बैंक। और अगर हम एक साल पहले की बात करें दोस्तों तो ये है दो हज़ार निन्यानवे रुपया का, आज चार सौ रुपया का प्राइस कम हुआ है। इसका मतलब है कि आने वाला भी दोनों का एनालिसिस करके बताते हैं दोस्तों कि कब कौन सा स्टॉक लेना है और कब क्या करना है। दोनों स्टॉक पे हमारी बहुत ही बारीकी से हमने एनालिसिस किया है और इस ये स्ट्रेटेजी जिसने अपनाएगा, अभी कोटक महिंद्रा में चार सौ, कोटक महिंद्रा में चार सौ और एच डी एफ सी में भी चार सौ पॉइंट का अभी उछाल बाकी है। लेकिन कोटक महिंद्रा में अभी गिरावट होगी, सत्रह सौ साढ़े सत्रह सौ तक जाएगा, अठारह सौ के बीच में, और उसके बाद सीधे बाईस सौ पार करके दिखाएंगे कोटक महिंद्रा बैंक को। अगर बात करें छः महीना पहले की, तो छः महीना पहले था आपको बता दिए कि सत्रह सौ उन्नीस रुपया का, और एक महीना पहले था ये आपको स्टॉक अठारह सौ इक्यानवे रुपया, और ये एक सप्ताह पहले इसका प्राइस पाँच परसेंट लोअर सर्किट पे लगाया था उन्नीस सौ पचासी रुपया। उसके बाद ये शुक्रवार को बंद हुआ भारी गिरावट के साथ लगभग एक ग्यारह रुपया माइनस उन्नीस सौ रुपया पे बंद हुआ दोस्तों। अब आइए मैं दिखाता हूँ इसकी कुंडली कि क्या कहता है कोटक महिंद्रा। और कोटक महिंद्रा बैंक आने वाले समय में 2024 के बाद ये 3000 के पार जाने वाला स्टॉक कभी भी स्प्लिट हो सकता है, कभी भी बोनस दे सकता है और डिविडेंड की घोषणा इसको अभी नहीं करनी है क्योंकि ये प्राइस इंक्रीज कर रहा है दोस्तों। एच डी एफ सी की बात करें तो H D F C bank का और कोटक महिंद्रा का सेम पैटर्न दोस्तों। हम इन दोनों स्टॉक, दोनों प्राइवेट बैंक को ही क्यों आपको ये वीडियो बनाने के लिए सोचे, तो यही कारण है कि दोनों का नेचर ऑफ वर्क, दोनों का नेचर स्वभाव जो है दोस्तों, स्वभाव इसका है कि कैसे हम चलेंगे, कैसे हम उठेंगे, कब गिरेंगे, कब उठेंगे, कब गिरेंगे, कब उठेंगे, कब उठेंगे, उठेंगे फिर गिरेंगे, और ये करते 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 कोटक महिंद्रा 2200 के पार जाने वाला है। उसके बाद 3000 के बाद कोई नहीं रोक पाएगा और एच डी एफ सी जल्दी ही आपको उसका भी 2200 तो देखने को तुरंत मिलेगा दोस्तों। और ये 2000 के पार एच डी एफ सी जल्दी ही जाने वाला है। दोनों इंट्राडे में कमाई, फ्यूचर में बाई और ऑप्शन के पुट में कॉल बाई के साथ साथ आपको एक चीज़ और बता दें दोस्तों, इन सभी स्टॉक के बाद प्राइवेट बैंक के अलावा हमारे रडार पे चार बैंक पीएसयू के आज दो साल से हैं दोस्तों। और हमारा पहली बार आप आए हैं तो पिछला वीडियो ज़रूर देखिए। Intraday Tech Mumbai को जो फॉलो करने वाले हैं दो साल से लगभग, ये दो जनवरी को दो साल हो जाएगा। अगर आप फॉलो करते हैं तो हमारा पिछला वीडियो जब देखेंगे तो चार बैंकों का जो नाम बताने जा रहा हूँ, ये हमारे दो साल से रडार पे हैं दोस्तों। और दो साल से रडार के बाद ये जानते हैं कितना, पाँच पाँच सौ परसेंट से लेकर आठ सौ परसेंट तक का प्रॉफिट दे चुका है। और आज की जो हमारी खरीदारी है, आपको विश्वास नहीं होगा। केनरा बैंक की बात करें तो हमारा खरीदारी है दोस्तों नब्बे रुपये की। इंडियन इंडियन बैंक की बात करें तो हमारा खरीदारी है पैंसठ रुपये की। और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की बात करें दोस्तों तो इसकी हमारी खरीदारी है दो सौ चालीस रुपये की। और बैंक ऑफ बड़ौदा खरीदारी के लिए तो छः महीने से मैं बोलना शुरू किया दोस्तों, bank of Baroda, bank of Baroda, bank of Baroda, आप सुने होंगे। Bank of Baroda Canara bank और इंडियन बैंक के साथ साथ चलने वाला है। दो सौ का पार बहुत जल्दी आपको देखने को मिलेगा। क्यों, आप जान लीजिए क्यों। क्यों का जवाब है MBA VK Singh का।
कि जितने भी पीएसयू स्टॉक्स हैं, जितने भी स्टॉक्स पीएसयू के स्टॉक है, चाहे वो डिफेंस सेक्टर का हो, बैंक सेक्टर का हो, इंफ्रास्ट्रक्चर का हो, एनर्जी सेक्टर का हो, एनर्जी सेक्टर में रिन्यूएबल एनर्जी का हो या ग्रीन एनर्जी का हो, सोलर एनर्जी का हो, और चाहे PSU stock tourism develop ITDC हो या हो आपको कोरियर लॉजिस्टिक्स या ट्रांसपोर्ट सेक्टर का, पीएसयू का स्टॉक को नज़रअंदाज करने वाले अब आने वाले समय में अमीर और धनी नहीं बन सकते। आप अच्छी तरह इसको जान लीजिए। हमें तो दिख रहा है, शायद आपको भी दिख जाए तो ये आपके लिए बहुत हितकारी होगा। पीएसयू स्टॉक को नज़रअंदाज करने वाले, चाहे वो पीएसयू स्टॉक किसी भी सेक्टर का हो, उसको नज़रअंदाज करने वाले अमीर, धनी, करोड़पति, अरबपति, खरबपति नहीं बन सकते आने वाले समय में। ये हमारी बहुत बड़ी व्यक्तिगत एनालिसिस है, ये प्रिडिक्शंस है, MBA VK Singh की प्रिडिक्शंस है कि आने वाले समय में पीएसयू स्टॉक को चाहे किसी भी सेक्टर का हो, अगर अंदाज नज़रअंदाज करते हैं तो आप StockMarket में पैसा नहीं कमा सकते। ये मेरा चैलेंज है, आप जान लीजिए। मैं कहाँ से बोल रहा हूँ, क्यों बोल रहा हूँ, किस तरह का एनालिसिस मैंने किया, क्या मुझे दिख रहा है बहुत तीन चार साल बाद, जो हमारी सॉफ्टवेयर को दिखता है हमें भी वही चीज़ दिखता है दोस्त। और मुझे सॉफ्टवेयर बताता है ये कि पीएसयू के स्टॉक्स किसी भी सेक्टर के हो, आने वाले तीन चार सालों बाद पैसे की बारिश कराएगा दोस्तों, पैसे की बारिश कराएगा। यस, चलिए दोस्तों, तो देखते हैं तीन चार साल बाद इस वीडियो को फिर एक बार हम अपडेट करेंगे। अगर आप पहली बार आए हैं intraday tech Mumbai M B V K Singh channel पे, तो पिछला वीडियो जरूर देखिए। सोमवार की बात MBA VK Singh के साथ एक मेरा एपिसोड आता है दो साल से, उसको तो जरूर देखिए दोस्तों। आप स्वस्थ रहे, आपका परिवार स्वस्थ रहे, ईश्वर से हम यही कामना करते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।